उत्तर प्रदेश और बिहार में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती से जुड़े हुए दो प्रमुख मुद्दे हैं, जिसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं बिहार के संदर्भ में। ऐसे अभ्यर्थी जो कि बिहार के परमानेंट निवासी हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में आकर के वो पाँच साल निवास कर लिए और इसके हिसाब से उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल उन्होंने बनवा लिया और यूपी से डीएलएड कर लिए। अब वो अभ्यर्थी बिहार में होने वाली सेवेंथ फ़ेज़ की शिक्षक भर्ती में पात्र होंगे या नहीं, क्योंकि वो परमानेंट निवासी हैं बिहार के, तो वो पात्र होंगे या नहीं, इसके रिगार्डिंग आप लोग के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे। देखिए, अभी जो सिक्स्थ फ़ेज़ हुआ था उसमें ऐसे अभ्यर्थी जो कि यूपी से डीएलएड किए हुए थे, साथ ही साथ बिहार में परमानेंट निवासी होने के आधार पर उन्होंने वहाँ का एक तरीके से आरक्षण का लाभ लेने के लिए वहाँ का कास्ट सर्टिफिकेट भी लगाया था, तो उनका चयन बिहार सरकार के द्वारा पूरी तरीके से निरस्त कर दिया गया था। बिहार सरकार ने यह तर्क दिया कि ऐसा अभ्यर्थी जो यूपी से डीएलएड किया हुआ है, चूंकि यहाँ पर पाँच साल का डोमिसाइल मांगा जाता है, यानी कि यहाँ का निवासी होना अनिवार्य है, तभी आप यहाँ से डीएलएड कर पाएंगे। तो राज्य सरकार ने यह तर्क दिया कि चूंकि जो यूपी से डीएलएड किए हुए अभ्यर्थी हैं वो यूपी के निवासी होंगे तभी यहाँ से डीएलएड किए हुए हैं, और इसलिए बिहार की जो आरक्षण पॉलिसी है उसके अंतर्गत वो नहीं माने जाएंगे। कहने का मतलब कि वो बिहार के निवासी माने ही नहीं जा रहे थे, तभी तो उनको आरक्षण नहीं मिला। तो ऐसे अभ्यर्थी जो बिहार के परमानेंट निवासी होते हुए भी यूपी से डीएलएड कर लिए हैं, क्योंकि पाँच साल मिनिमम यहाँ पर अगर आप निवास कर लेते हैं तो पाँच साल का जो डोमिसाइल होता है वो बन जाता है। तो आप अगर निवासी परमानेंट बिहार के भी हैं तो भी आप बिहार की सेवेंथ फ़ेज़ की शिक्षक भर्ती में सम्मिलित नहीं हो पाएंगे, क्योंकि साफ शब्दों में पिछला जो सिक्स्थ फ़ेज़ वाला था उसमें इन अभ्यर्थियों का जो अभ्यर्थन था वो कैंसिल कर दिया गया था। हालांकि ये गलत है। देखिए, थोड़ा सा इसमें माइनर सा डिफरेंस होता है। ये राज्य सरकार की जो पॉलिसी है वो अपने आप में विवादित है। कैसे, ध्यान से समझिएगा। जो डोमिसाइल होता है वो दो प्रकार से होता है, एक होता है सामान्य निवास और एक होता है मूल निवास। मूल निवास का मतलब क्या हुआ कि बच्चे का जन्म इसी राज्य में हुआ है और जन्म से लेकर के अभी तक वो रह रहा है, यानी पुश्तैनी मकान उसका यहाँ पर है, तो उसे बोलते हैं मूल निवास, यानी जन्म से लेकर के अब तक वहाँ निवास कर रहा है, उसकी पुश्तैनी घर भी वहाँ पर है, उसके जो एक तरीके से खानदान और पिछले जो पूरा उनका फैमिली ट्री चला रहा है वह वो इसी राज्य से निवास करता है, तो वो बोलते हैं मूल निवास। और दूसरा होता है सामान्य निवास। उत्तर प्रदेश में जो निवास प्रमाण पत्र बनता है, डोमिसाइल बनता है, वो सामान्य निवास होता है, जिसमें साफ शब्दों में मेंशन किया गया रहता है कि पाँच साल से अधिक ये अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश में निवास कर रहे हैं, इसका ये प्रमाण पत्र है। तो राज्य सरकार को ये सोचना चाहिए कि मान लीजिए कोई एक बिहार से परमानेंट निवासी कोई अभ्यर्थी, उसके पिता का अगर ट्रांसफ़र यूपी में हो गया और यहाँ पर उस बच्चे का एडमिशन हो गया और पाँच साल रहते हुए आ, उसका हो चुका है, तो ज़ाहिर सी बात है वो यूपी से डीएलएड कर रहा होगा। तो भले ही वो बिहार का परमानेंट निवासी था, लेकिन यूपी से डीएलएड करने की वजह से अब राज्य सरकार बिहार की ये मान रही है कि चूँकि उन्होंने यूपी से डीएलएड कर लिया है इसलिए वो यूपी के निवासी हैं, ना कि बिहार के। इस प्रकार की संभावनाएँ देखने को मिली जो कि सिक्स्थ फेज में देखने को मिली थी और यही मामला सेवेंथ फेज में देखने को मिलेगा। तो ऐसे अभ्यर्थी जो कि बिहार के परमानेंट निवासी हैं लेकिन यूपी से डीएलएड कर लिए हैं, वो मान्य नहीं होंगे जो अभी नियमावली जारी की गई है। इन सब का एक ही उपाय है कि आप इस मामले को कोर्ट में चैलेंज करेंगे तभी कुछ हो सकता है, क्योंकि देखिए निवास प्रमाण पत्र मैंने आपको बताया कि दो प्रकार से होता है, मूल निवास और पाँच साल वाला जिसे हम लोग सामान्य निवास बोलते हैं। तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा जो निवास प्रमाण पत्र जारी किया जाता है वो सामान्य निवास होता है, यानी कि पाँच साल आपके रहने का प्रमाण पत्र होता है। यहाँ पर जन्म का प्रमाण पत्र नहीं दिया जाता है कि आप जन्म से यहाँ पर रह रहे हैं, उसको तो मूल निवास बोलते हैं जो कि जारी ही नहीं होता। जितनी भी भर्तियों में निवास प्रमाण पत्र लगते हैं वो सामान्य निवास होता है, यानी कि पाँच साल अगर आप किसी भी राज्य में रह रहे हैं तो आप उस राज्य के निवासी होने का दर्जा प्राप्त कर लेते हैं और उसके आधार पर किसी भी शिक्षक भर्ती या फिर किसी भी भर्ती प्रक्रिया में आप शामिल होने के लिए पात्र हो जाते हैं। तो एक ऐसा कैंडिडेट जो कि बिहार का परमानेंट निवासी है वो तो पूरी तरीके से पात्र होना चाहिए, लेकिन पिछला जो सिक्स्थ फेज था उसमें ऐसे अभ्यर्थियों को कहीं ना कहीं नकार दिया गया था, उनका अभ्यर्थन कैंसिल कर दिया गया था। तो ये एक विवादित विषय है जिसे निश्चित तौर पर कोर्ट में चैलेंज करना चाहिए, क्योंकि भले ही बच्चा पाँच साल से यूपी में रहते हुए डीएलएड कर लिया, लेकिन वो परमानेंट निवासी बिहार का है और इस हिसाब से वो पूरी तरीके से पात्र है शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने के क्रम में। वैसे ये पूरा मामला जो इनका अध्यापक नियमावली 2023 का है वो अपने आप में विवादित है, क्योंकि कोई भी राज्य सरकार किसी भी डोमिसाइल की वजह से, किसी भी प्लेस ऑफ बर्थ की वजह से किसी भी राज्य के अभ्यर्थी को शिक्षक भर्ती या फिर किसी भी भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने से रोक ही नहीं सकती है। क्यों नहीं रोक सकती है? इसलिए नहीं रोक सकती क्योंकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 16(2 में साफ शब्दों में मेंशन ये किया गया है कि किसी भी अभ्यर्थी को उसकी जाति के आधार पर, उसके लिंग के आधार पर, उसके प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर, उसके डोमिसाइल के आधार पर या फिर किसी भी आधार पर उसको किसी भी भर्ती प्रक्रिया या फिर चयन प्रक्रिया से वंचित नहीं रखा जा सकता। हाँ, इसका एक विशेष प्रावधान जरूर है। भारतीय संविधान में ये मेंशन किया गया है कि कुछ राज्य के कुछ जगह ऐसे होते हैं जहाँ पर वहाँ के जनजातीय लोग अभी मुख्य धारा में उनका डेवलपमेंट नहीं होता है और इसलिए वहाँ की राज्य सरकार और केंद्र सरकार अगर चाहे तो संसद से एक कानून पास करके उन अभ्यर्थियों के लिए अगर कोई भर्ती आती है तो केवल उन्हीं को उसमें आरक्षण दिया जाएगा, दूसरे राज्य के अभ्यर्थी उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। लेकिन इसके लिए ये चाहिए होता है कि संसद से एक कानून पास करना होगा पर्टिकुलर उस एरिया के लिए, पर्टिकुलर उस राज्य के लिए। लेकिन बिहार के कंडीशन में इस प्रकार का कोई भी मामला नहीं है, इसलिए डायरेक्टली अगर आप इसके कोर्ट में चैलेंज करेंगे तो निश्चित तौर पर अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को भी फायदा होगा और साथ ही साथ जो बिहार के परमानेंट निवासी हैं लेकिन यूपी में पाँच साल रहने के बाद यूपी से डीएलएड कर लिए हैं, उनको भी मौका मिल सकता है। तो पहली खबर तो ये हो गई कि बहुत सारे अभ्यर्थियों का ये प्रश्न आ रहा था। तो अभी के हिसाब से जो इनकी नियमावली जारी हुई है, अगर आप बिहार के परमानेंट निवासी हैं लेकिन यूपी से डीएलएड किए हुए हैं तो आप शिक्षक भर्ती में सम्मिलित नहीं हो पाएंगे। साफ शब्दों में नियमावली में मेंशन है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के संदर्भ में। तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश में माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की गई है नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के मामले में। जिस प्रकार से पिछले कुछ दिनों से सभी जिलों के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों से शिक्षा निदेशालय ने एक रिपोर्ट मांगी थी कि 31 मार्च 2023 तक कुल स्वीकृत पद, कुल रिक्त पद और कुल कार्यरत शिक्षकों का ब्यौरा मांगा गया था, जिसमें से बिहार, माफ कीजिएगा, जिसमें से गोरखपुर जिले के जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हैं उनके द्वारा भी डेटा को भेजा गया था, जिसमें जो रिक्त पदों का आंकड़ा था वो 10% से ज़्यादा था कुल स्वीकृत पदों से। और आरटी एक्ट 2009 की धारा 26 में साफ शब्दों में ये मेंशन किया गया है कि किसी भी प्राथमिक विद्यालय में, किसी भी जिले में कुल स्वीकृत पद के 10% से ज़्यादा पद रिक्त नहीं हो सकते। इसी पॉइंट को आधार बनाते हुए मामला कोर्ट गया था, जिसे इस केस को फाइल किया था श्री इंदुभाल तिवारी जी ने। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इसका करंट स्टेटस। इस केस की जो पहली सुनवाई थी वो 21 मार्च 2023 को हो चुकी थी और इस केस को अब लिस्ट किया गया है 2 मई 2023 को सुने जाने के लिए। माननीय कोर्ट के कोर्ट नंबर 36 में इस मामले को सुने जाने के लिए लिस्ट किया गया है सीरियल नंबर तीन हज़ार संतानवे पर। हालांकि सीरियल नंबर इतना ज़्यादा है कि संभावनाएं कम है कि 2 मई को इस मामले की सुनवाई शायद ही हो पाए। हालांकि इस मामले की पहली सुनवाई के दौरान माननीय कोर्ट ने जितने भी रिस्पोंडेंट थे, प्रदेश सरकार और बेसिक शिक्षा निदेशालय, उनको तीन हफ्ते का समय दिया था अपना आंसर काउंटर फाइल करने के सेंस में कि 10% सीटें रिक्त से ज़्यादा सीटें जो रिक्त हैं उस पर उनका क्या कहना है। और उसके बाद से जो पिटिशनर्स हैं उनके वकील को एक हफ्ते का और अतिरिक्त समय दिया गया था अपना रिजॉइंडर सबमिट करने के सेंस में। उसके बाद इस केस को लिस्ट किया गया है 2 मई 2023 को, लेकिन सीरियल नंबर ज़्यादा होने की वजह से उम्मीद कम है कि शायद ही सुनवाई हो पाए। हालांकि अगर सुनवाई कंप्लीट हो जाती है और कुछ पॉजिटिव देखने को मिलता है तो निश्चित तौर पर लाखों के बेरोजगार जो अभ्यर्थी बीएड बीटीसी कंप्लीट कर चुके हैं उनके लिए कुछ भला हो सकता है अगर इस प्रकार का कुछ निर्देश उत्तर प्रदेश सरकार को माननीय कोर्ट के माध्यम से दिया जाता है शिक्षक भर्ती के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।